अगले वीडियो में आप सभी को स्वागत है आज की वीडियो में हम देखेंगे Samsung Galaxy J7 Dio जी हाँ यह Samsung Galaxy J7 Max जो पिछले साल आया था तो उसका updated version है Samsung Galaxy J7 Dio यानि Dual Rare Camera आपको मिलता है उसके साथ Dual SIM तो है ही obviously तो यह है J7 Dio तो J7 Prime 2 भी launch हो चुका है तो यह तो नो अरॉंड सिमिलर प्राइस है J7 Prime 2 आपको 1-2-2,000 रूपीज लेस में मिल रहा है यानि कि यह अरॉंड 16,500-17,500 में अविलेबल है मैं नीचे description में आपको link दे दूगा वहाँ से आप खरीदी कर सकते हैं अच्छे discount भी मिलेगा आपको तो देखें यहाँ पर J7 Dio में आपको क्या मिल रहा है कि Exynos का new series जो 7 series chipset बनाया है उन्होंने तो 7870 का chipset मिल रहा है आपको इसमें और उसके साथ cortex का A73 का 2 core का processor है उसके साथ 6 cores cortex A53 का CPU लगाए गया है यानि बहुत ही अच्छा performance मिलना चाहिए क्योंकि इसका display जो है वहीं एक थोड़ा disappointing है ठीक है कि super amulet display आपको मिल रहा है बहुत ही beautiful display लेकिन full HD नहीं यहाँ पर 1280 by 720p मिलता है वहीं अगर आप J7 Prime 2 लेंगे जो कि इससे भी 1000 रुपीज लेस है 1500 रुपीज लेस है तो उसमें आपको full HD display मिलता है लेकिन dual rare camera बिलकुल नहीं मिलता है और 3G भी RAM उसमें मिलता है तो यह इतने सारे difference है और उसमें थोड़ा CPU भी 7850 का है तो यह 7870 ह यानि कि थोड़ा performance भी आपको उसमें कम मिलता है तो हम इसको test भी करेंगे चलिए box को open करते हैं और देखते है कि कैसा है Samsung Galaxy J7 Duo पहली बार इस चैनल पर आपके सामने J7 Duo cold color में तो यह है with flap है हम इसको remove करेंगे अभी तो यह है flush में देखे उसमें J7 Prime 2 में आपको premium build के दौर आपको metallic build मिलता है unimetal body लेकिन यहां पर plastic build मुझे plastic build वाल अच्छा लगता है कि आप बहुत सरा कैसे भी reliability ज्यादा रहता है इसका तो back panel भी removable है तो battery जब भी आपका कुछ struck होता है hang होता है तो बिलकुल आप battery remove करके अगल डालेंगे तो reset होके अच्छी तरह से on होगा तो य लिए अभी इसका plastic build है removable back cover हम इसको निकालेंगे लेकिन उससे पहले देखते है और box में क्या क्या है तो quick start guide as usual तो इसके साथ यह वाला देखे travel adapter charging के लिए 1.55 ampere का adapter है तो fast charging तो बिलकुल नहीं लेकिन 1.5 नहीं लेकिन 1.55 ampere दिये है 5 volts obviously तो यहां पर देखे बैटरी है ले quite normal headphone लेकिन फोन receive करने आप फिर फोन में बात करने के लिए बहुत ही अच्छा इन्होंने दिया है which is always appreciable तो उसके साथ यहां पर बैटरी तो बढ़िया बैटरी देखिए कितना flat slab जैसा है बहुत ही बाइड है बैटरी तो 3000 mAh का बैटरी है I think for the quality 720p का जो display है उसको उसके सा से हम देखेंगे तो 3000 mAh is enough test भी करेंगे तो चार्जिंग के लिए चार्जिंग वाला केबल तो हाई ही यहां तो इस इस दी सामसंग गालक्सी जे सवेंट यो आपके सामने for the very first time dual rear camera है backside speaker है यहां पर LED flash और फ्रेंट में 8 Megapixel का f1.9 aperture वाला ही camera है और LED flash भी है सपरेट से तो में कुछ interesting कुछ भी नहीं और बहुत ही lightweight है क्योंकि हमने बैटरी अभी install नहीं किया अचले बैटरी को अभी लगाते है और देखते है कि कैसा है बैटरी को इंसरे करने के बाद पहली बार power on करके देखेंगे कि कुछ बैटरी का juice बचा है या नहीं for the first time samsung galaxy j7 duo आपके सामने samsung galaxy j7 duo का home screen तो यह रहा home screen ऐसा है beautiful super amulet display लेकिन 1280 by 720p का display है not full HD तो gallery गैलरी पे क्या है कुछ नहीं फिलाल तो यहां पर अभी हम about phone को देख लेते है कि कांसा system run हो रहा है कांसा android version है तो about phone यहां पर है इसके बाद software information android version 8.0.0 तो 8.1 जो की latest है वो नहीं चल रहा है लेकिन खैर कोई बात नहीं है अगर आप internet को connect करेंगे कुछ updates आता है तो यहां से आप जरूर देख सकते हैं तो software update है अगर एक बार तैप करके download updates manually press करेंगे तो जो भी updates आता है वो आपको वहां पर मिल जाएग तो यह सारे settings है हाँ पर details है हम अलग वीडियो में देखेंगे अभी के लिए first boot इतना था और जल्दी से एक बार camera देख लेते हैं कैसा है user interface आप भी देख लीजिए camera का on the j7 duo तो यह 13 megapixel का f1.9 aperture वाला camera है बहुत ही खूप सुरत pictures आनी चाहिए बहुत ही detailed full screen standard and normal mood के लिए and यहाँ पर flash तो है ही उसके साथ settings वाल option यहाँ पर है यहाँ से आप बिल्कुल settings change कर सकते हैं details से देखेंगे तो बने रही है हमारे channel पर बहुत यह अच्छे videos लेकर आ रहा हूँ आपको details से सब कुछ बता दूगा कि क्या क्या है इसमें क्या कुछ करना पड़ता है आपको like क करना ना बूले और subscribe करके जरूर बने रही हमारे channel पर मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए take care अपना बाई बाई